फोर को लेकर ऑर्डर्स हों, ब्लैक लिस्टेड और वाइट लिस्टेड वेबसाइट्स के ऑर्डर हों, या Covid Containment को लेकर सरकार के ऑर्डर्स हों, ऐसा लगता कट copy-paste के अलावा सरकारी बाबू और कोई काम नहीं कर रहे। और कट copy-paste करते वक्त सरकारी बाबू इस चीज़ का भी ख्याल नहीं रख रहे कि जो ऑर्डर हम कट copy-paste कर रहे हैं, इस ऑर्डर में जो कुछ लिखा गया है, क्या वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस के ऐन मुताबिक है। सेकेंड वे में भी यही तमाशा देखने को मिला था। दुनिया कहीं की कहीं जा रही थी, WHO Covid को लेकर कुछ कह रहा था, ministry of health and family welfare अपनी गाइडलाइंस को अपडेट कर रही थी, लेकिन जम्मू कश्मीर के बाबू लोग उसी पुरानी गाइडलाइन को, उसी घिसी पिटी गाइडलाइन को बार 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 रिपीट करते जा रहे थे। कोविड डेड को लेकर गाइडलाइंस आई, कई समाजसेवी संस्थाओं के लोग जो हैं वो जम्मू कश्मीर की सरकार के पास गए, विनम्र विनती की, आग्रह किया, कहा जम्मू कश्मीर की सरकार कम से कम ये ये अध्यादेश जारी करिए कि जब किसी की कोविड के कारण मौत होती है उसके बाद वो किसी को कोविड दे नहीं सकता। लेकिन उस वक्त भी हमें देखने को मिला कि जिम्मेदार पोजीशनों पर बैठे हुए वो लोग जो क्वालिफाइड डॉक्टर्स हैं, डिपार्टमेंटों के एचओडी हैं, उन्होंने इतने भयंकर किस्म के बयान दिए कि एक डॉक्टर साहिबा ने यह कहा कि कोविड की जब किसी व्यक्ति की कोविड के कारण मौत होती है तो बहुत वायरस शेड कर रहा होता है, यानी साइंस के बिल्कुल विपरीत, साइंस के बिल्कुल उलट इस तरह की बातें भी सुनने को मिली। अब एक और तमाशा जो है पिछले काफी दिनों से जम्मू कश्मीर की सरकार के बाबू लोग कर रहे हैं। तमाशा बेसिकली ये है कि Covid Containment को लेकर एक रिस्ट्रिक्शंस फॉर Covid Containment का एक ऑर्डर जो है department of disaster management issue करता है और इसके नीचे चीफ सेक्रेटरी जो चेयरपर्सन है स्टेट एग्जीक्यूटिव कमेटी के, उनके दस्तखत भी रहते हैं। अब तो चलिए उनका नाम रहता है, दस्तखत नहीं नाम रहता है। इसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी गाइडलाइन है, जिस गाइडलाइन को मैं पढ़ रहा था और मेरे मन में यही सवाल आ रहा था बार बार कि आखिरकार जम्मू कश्मीर के सरकारी बाबू क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कर रही है उस पर ध्यान देते भी हैं या नहीं देते हैं। आप में से वो सारे लोग जो ministry of health and family welfare की गाइडलाइन से वाकिफ हैं, जो रूटीन में अखबार पढ़ते हैं, जो रूटीन में टेलीविजन देखते हैं, जो रूटीन में ministry of health and family welfare की वेबसाइट पर जाकर वहां पर नया क्या आया है उससे अपने आप को अपडेट करते हैं, आप सभी लोग जानकर हैरान होंगे कि जम्मू कश्मीर की सरकार ministry of health and family welfare की इस गाइडलाइन के आने के बावजूद कि, कि सात दिन का आइसोलेशन का पीरियड होगा और सात दिन की आइसोलेशन के बाद एसिम्टोमेटिक जितने भी पेशेंट हैं, माइल्डली सिम्टोमेटिक जितने भी पेशेंट हैं, वो मास्क पहनकर दोबारा से अपना कामकाज शुरू कर सकते हैं। तीन दिन तक उनको मास्क पहने रखना है और उसके बाद उनको ये कहा गया उसके बाद भी उनको एहतियात करनी है, लेकिन किसी को भी चौदह दिन के क्वारंटीन के लिए कहा नहीं है। कहीं पर भी चौदह दिन का क्वारंटीन है ही नहीं। माइल्ड के बाद कैटेगरीज डिफाइन की गई हैं, mild cases, moderate cases, severe cases. Moderate में गाइडलाइंस अलग हैं और सीवियर केसेस में गाइडलाइन अलग है। लेकिन जम्मू कश्मीर में लकीर वही है जहां पर थी, यानी जो जो हमने ऑर्डर हफ्ता पहले, आज से कम से कम चार हफ्ते पहले जो ऑर्डर पढ़ा था, वही ऑर्डर दोबारा पढ़ना पड़ रहा है। और कई बार तो पत्रकार इस ऑर्डर को, पूरे ऑर्डर को इसलिए पढ़ते हैं ये देखने के लिए कि इसके अंदर अगर नया कुछ है तो वो सुना दें, क्योंकि बाकी सब चीजें तो पुरानी हैं, बाकी सब चीजों में कोई बदलाव नहीं है। और ये साफ तौर पर कट एंड पेस्ट वाला सिस्टम नजर आता है। और ये स्टेट एग्जीक्यूटिव कमेटी की अगर कहीं मीटिंग होती भी है, उस मीटिंग में अगर कुछ फैसले लिए भी जाते हैं, तो क्या बाबू लोगों के पास इतना वक्त भी नहीं होता कि वो मालूम करें Ministry of Health and Family Welfare क्या कह रही है? आप कहते हैं, और आप ही का है फिफ्टींथ पॉइंट, और उस फिफ्टींथ पॉइंट के ई पार्ट में कहा जा रहा है आप सभी लोगों से, listing of contact shall be carried out in respect of all persons found positive. Contacts एक पॉजिटिव के सारे के सारे आइडेंटिफाई किए जाएंगे। जितने भी कोविड पॉजिटिव हैं, बताइए किसने आपको आज तक ये पूछा कि आपके संपर्क में कितने लोग और आए हैं, आपके संपर्क में आने के बाद कितने लोग और पॉजिटिव हुए हैं, क्या किसी ने आपसे पूछा? अलॉन्ग विद their tracking, फिर ट्रैकिंग की जाएगी। ट्रैकिंग का मतलब हो गया आपको फोन कॉल आएगा, आपको पूछा जाएगा कि आप ठीक हैं, स्वस्थ हैं, नहीं हैं, घर पर हैं, क्या दवाई ले रहे हैं, क्या नहीं, क्या दवाई नहीं ले रहे हैं। आप जानकर हैरान होंगे कि आज शहर के एक बड़े बुजुर्ग आदमी ने मुझसे ये कहा कि मैंने फोन कॉल करके ये कहा कि जनाब मेरी बेटी पॉजिटिव हुई है, छोटी बच्ची पॉजिटिव हुई है, तो मुझे बताइए उसे क्या दवाई दें। तो उन्होंने ये कहा कि फोन पर आगे से जवाब ये मिला, अस्पताल लेकर आ जाइए। ये ट्रैकिंग हो रही है, इस तरीके से कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स को ट्रैक किया जा रहा है। और उसके बाद identification, quarantine and follow up of contacts for 14 days. ये लाइन आज से लगभग एक साल पहले लिखी गई है और आज तक इस लाइन को किसी ने नहीं बदला। ये लाइन चीफ सेक्रेटरी बीवीआर सुब्रमण्यम के समय में लिखी गई थी, उनके समय में भी इसी लाइन को रिपीट किया जाता था और आज भी इसी लाइन को रिपीट किया जाता है कि 14 दिन का क्वारंटीन होगा और 14 दिन के क्वारंटीन के बाद जो है आप लोग कामकाज पर आएंगे। तमाम सरकारी कर्मचारियों से मेरी विनम्र विनती और आग्रह है, आप 7 दिन के बाद किस अध्यादेश पर दफ्तर जा रहे हैं, किसके कहने पर आप दफ्तर जा रहे हैं? आपको तो सरकारी ऑर्डर है, जिस सरकारी ऑर्डर में 14 दिन के क्वारंटीन की बात की गई है, 14 दिन के क्वारंटीन की बात की गई है। 80% कॉन्टैक्ट्स एक पॉजिटिव पेशेंट के 72 घंटे के अंदर अंदर ट्रैक करने हैं। बताइए कितने कितने पेशेंट आपने 72 घंटे के अंदर अंदर कितने कोविड पॉजिटिव पेशेंट के जितने कॉन्टैक्ट से आपने उनको ट्रैक किया? और जरा ये भी बताइए, ये भी समझाइए किसी को कि जब डॉक्टर्स खुद कहते हैं कि अगर किसी कोविड पॉजिटिव कोई कोई आदमी आपके पास आता है, कोई महिला आपके पास आती है, वो कोविड पॉजिटिव आती है, जब वो कोविड पॉजिटिव जिस दिन वो टेस्ट होती है उसके 3 दिन के बाद उनके उसके कॉन्टैक्ट्स पॉजिटिव होंगे और आप 72 घंटे के अंदर अंदर सबको ढूंढ निकालेंगे। तो आप क्या कहते हैं कि जिस दिन वो कॉन्टैक्ट में आए उसी दिन वो सारे के सारे पॉजिटिव होंगे? ये व्यक्ति आपके पास जिस दिन पॉजिटिव आया उस दिन कितने लोग इसके कॉन्टैक्ट में आए, वो 3 दिन के बाद पॉजिटिव होंगे, साइंस कहती है। तो आपका ये अध्यादेश साइंस के ऊपर तो है नहीं, और ये सीधा साफ तौर पे समझा जा सकता है कि हर हफ्ते में जब शनिवार आता है या एतवार आता है, कॉपी कट एंड पेस्ट होता है और कॉपी कट एंड पेस्ट करने के बाद इसको जारी कर दिया जाता है। और कोई भी इस पूरे ऑर्डर को जब पढ़ेगा तो इस ऑर्डर में जितनी लाइनें लिखी हुई हैं उन लाइनों में से केवल मात्र मुझे लगता है 30 से 40 फीसदी चीजें हैं जो फॉलो होती होंगी, 60 फीसदी वो चीजें हैं जो पुरानी हैं जिनका अब इस नए, नए वक्त में और नई रिसर्च के साथ कोई लेना देना नहीं है। आइसोलेशन का पीरियड अमेरिका में 5 दिन का हो गया डॉक्टर्स के केस में, 5 दिन का हो गया हेल्थ ऑफिशियल्स के, हेल्थ कर, स्वा-, स्वास्थ्य के कर्मचारियों को लेकर कि 5 दिन के बाद स्वास्थ्य कर्मचारी मास्क पहनकर दोबारा काम पर वापस आ सकते हैं, 7 दिन के बाद वापस आ सकते हैं। 5 दिन को, को लेकर वहां पर बाज़ाब्ता, बाज़ाब्ता कह दिया गया कि भाई अगर आपको स्वास्थ्य कर्मचारियों की कमी महसूस हो रही है तो इस वे में 5 दिन के बाद आप उन कर्मचारियों को वापस बुला सकते हैं जिनको 72 घंटे हो गए बुखार उतरे हुए। ये गाइडलाइंस वहां पर जो है ब-, ब-, अमेरिका में है। इन्हीं गाइडलाइंस को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फॉलो कर रही है या इन्हीं गाइडलाइंस के बिल्कुल ऐन मुताबिक ministry of health and family welfare की भी गाइडलाइन है। 7 दिन का आइसोलेशन का पीरियड है एसिम्टोमेटिक पेशेंट्स में, 7 दिन का आइसोलेशन का पीरियड है एसिम्टोमेटिक माइल्डली सिम्टोमेटिक पेशेंट्स के अंदर, और उसके बाद स्वेयर और, अ, मॉडरेट के लिए अलग गाइडलाइंस है। तो आप स्वेयर और मॉडरेट के लिए भी वही गाइडलाइन, माइल्ड के लिए भी वही गाइडलाइन, एसिम्टोमेटिक के लिए भी वही गाइडलाइन। तो सरकारी कर्मचारी जो आ-, 7 दिन के बाद दफ्तर वापस रिपोर्ट कर रहे हैं, मुझे लगता है कि उन्हें इस ऑर्डर को पढ़ के 14 दिन तक आइसोलेशन में मजे से रहना चाहिए और 15वें दिन जाकर जो है दफ्तर में इनको रिपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि जम्मू कश्मीर की सरकार लेटेस्ट जो रिसर्च हुई हो रही है इसमें, लेटेस्ट जो इस वक्त गाइडलाइंस आ रही हैं, लेटेस्ट जो कुछ इसके ब-, इन, अ, कोविड नाइनटीन को लेकर कहा जा रहा है, उससे बिल्कुल, अ, उससे बिल्कुल कोसों मील दूर है। जै-, ऐसा लगता है जैसे जम्मू कश्मीर की सरकार को मालूम ही नहीं कि कोविड नाइनटीन को लेकर गाइडलाइंस कितनी बदली हैं। मेरे एक साथी कह रहे थे कि इतना कट copy-paste तो बच्चे भी नहीं करते इम्तिहानों में जितना कट copy-paste जो है वो जम्मू कश्मीर की सरकार के बाबू करते हैं। ये, ये मैं आपको वो, ये इसलिए वो कह रहे हैं कि भाई जितनी चीजें यहां पर लिखी गई हैं, जितनी लाइनें यहां पर लिखी गई हैं, उन लाइनों में किसी ने यह नहीं देखा कि आपने क्वारंटीन को लेकर, आइसोलेशन को लेकर, आइडेंटिफिकेशन, ट्रैकिंग को लेकर आज भी 14 दिन का पीरियड रखा है। तो जब 14 दिन का पीरियड आपने रखा है तो आप सरकारी कर्मचारियों को 7 दिन के बाद किस ऑर्डर के तहत बुला रहे हैं? आप बुला ही नहीं सकते। You can not do that because this is your order. जिस ऑर्डर में आप क्लियरली कह रहे हैं कि आपको 14 दिन के क्वारंटीन में रहना है और 14 दिन के क्वारंटीन के बाद you will report to their, to the respective institutions. Government of India की गाइडलाइंस कुछ और है। उम्मीद और तवक्का ये कि ये जो बाबू लोग जो इस ऑर्डर को बनाते हैं वो कम से कम इसको एक बार पढ़ेंगे। पढ़िए कम से कम थोड़ा सा, थोड़ी मेहनत करिए इसमें। ये क्लरिकल काम छोड़ दीजिए, थोड़ा प्रैक्टिकल काम करना शुरू कीजिए। क्यों आप इस तरह के ऑर्डर्स निकालते हैं जिससे आम आदमी के बीच में एक एक मैसेज चला जाता है कि जी नहीं पढ़ते ये लोग, बिल्कुल नहीं पढ़ते, ये पढ़ते ही नहीं, जानते ही नहीं कि लेटेस्ट गाइडलाइंस क्या हैं। और मा, मालूम करें Ministry of Health and Family Welfare क्या फैमिली वेलफेयर क्या कह रही है। जर्नलिस्ट भी ढूंढता है कि बदला क्या है ऑर्डर के अंदर, ऊपर से लेकर नीचे तक, कि क्या नया है इस ऑर्डर के अंदर, क्या बताएं नया। आपने कर्फ्यू नौ से छह कर दिया, सबको पता है। आपने दो बजे से लेकर मंडे सुबह छह बजे तक जो है आपने कह दिया कि अजीबो गरीब किस्म का सेल्फ रिस्ट्रिक्टिंग किस्म का लॉकडाउन आपने लगा दिया, और कुछ जगह पे वो लॉकडाउन है, कुछ जगह पे लॉकडाउन नहीं है। कारोबारी परेशान है कि भाई क्या रिस्ट्रिक्शंस हैं, कौन सी रिस्ट्रिक्शंस हैं, किस तरह के रिस्ट्रिक्शंस हैं। तो इसलिए सरकार को जब ये अध्यादेश जारी करने हो, मेहरबानी करके डॉक्टर्स की मदद लीजिए, ये वायरोलॉजिस्टों की मदद लीजिए, एपिडेमियोलॉजिस्टों की मदद लीजिए, और Ministry of Health and Family Welfare से तो कम से कम पूछिए कि आपने गाइडलाइंस क्या रखी हैं, और इन गाइडलाइंस को रिवाइज करिए अपनी गाइडलाइंस को, क्योंकि आप गाइडलाइंस को रिवाइज नहीं कर रहे हैं। आप जैसी जिस तरीके से गाइडलाइंस साल पहले जो बनी हुई थी उसी को दोबारा से छाप रहे हैं। तो अगर बार बार इसी ऑर्डर को आपने छापना है तो एक लाइन लिख दिया कीजिए, as per the earlier as per earlier order issued, बात खत्म। क्यों आप इतना लंबा चौड़ा पांच पन्ने का, छह पन्ने का, पांच पन्ने इस पे जाया कर रहे हैं आप सरकार के? ये पांच पन्ने जाया करने की जरूरत क्या है? अगर आपने कर्फ्यू उसमें ऐड किया हो तो कर्फ्यू ऐड कर दीजिए, अगर आपने कुछ और ऐड किया तो वो एडिशन जो आपने की वो बताइए, और फिर पुराने ऑर्डर को रेफर करिए, बात खत्म हो गई। क्योंकि कहानी तो आपकी इस ऑर्डर में, हर ऑर्डर में सेम होती है, और जो नई कहानी आपने करनी होती है उसके लिए आप एक अलग से ऑर्डर निकालते हैं, वो ऑर्डर हम लोग जो है लोगों को पढ़ के सुना देते हैं। तो इसलिए मेहरबानी करिए इन पांच पेज, पांच पांच पेजों को तब जाया कीजिए जब आपने गाइडलाइंस बदलनी हो, जब आपने सिवियर, मॉडरेट और माइल्ड को डिफरेंशिएट करना हो, जब वाकई आप लोगों को लेकर और कोविड नाइनटीन को लेकर सीरियस हो। अगर आपने सीरियस, आप अपने आप को भी अपडेट करते रहिए, अपडेट करते रहेंगे तो लोगों को फायदा होगा। अगर अपडेट नहीं करेंगे तो इससे तो साफ तौर पर पता चलता है कि दुनिया बहुत आगे निकल गई है, लेकिन जम्मू कश्मीर की सरकार आज भी वहीं खड़ी है जहां खड़ी थी।